हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो हमने आपको पहले ही बताया था कि हम hedging strategy के ऊपर बात करने जा रहे हैं। तो आज हम इस वीडियो में आपको hedging strategy के ऊपर ही बात करने जा रहे हैं। तो hedging strategy तो सीखना जरूरी है, लेकिन उसके साथ साथ इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि उसका इम्प्लीमेंटेशन। hedging strategy आपका बहुत सारा है, हम धीरे धीरे करके सबके ऊपर बात करेंगे, लेकिन उससे ज़रूरी है कि कौन सा hedging strategy हमें कब इस्तेमाल करना, उसका इम्प्लीमेंटेशन कब करना, वो ज़रूरी है। आप एक hedging strategy हर एक मार्केट में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। मार्केट भी आपका अलग-अलग तरीके का होता है। कभी आपका डायरेक्शनल मार्केट होता है, कभी आपका हाई वोलेटाइल मार्केट होता है जिसमें हमें बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलता है। जैसे कि अभी आपका मार्केट है काफ़ी वोलेटाइल है, आप एक घंटे पहले देखोगे तो मार्केट आपका किसी और लेवल पे दिखेगा और आप आधे घंटे या एक घंटे बाद वापस देखोगे तो मार्केट आपका वहाँ से 200 से 250 पॉइंट नीचे या ऊपर मिल जाएगा। तो ये आपका काफ़ी वोलेटाइल मार्केट होता है। तो इसके लिए हम अलग hedging strategy बनाते हैं। जब मार्केट आपका एक पार्टिकुलर रेंज में ट्रेड कर रहा होता है, 200 से 300 पॉइंट का रेंज पकड़ लेता है, उसी रेंज में आपका पूरा हफ्ता या पूरा महीना बिता देता है, तो उसके लिए हम अलग स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करते हैं। और जब मार्केट आपका कंटिन्यूसली धीरे धीरे ऊपर जा रहा है या धीरे धीरे नीचे आ रहा है, तो उसके लिए हम अलग स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करते हैं। तो अलग अलग मार्केट कंडीशन के लिए हम अलग अलग स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करेंगे। आप यहाँ पे एक एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं। आप अपने फोर व्हीलर से कहीं जा रहे हैं, पता चला कि एक छोटी सी पतली सी गली है, क्या उस पतली सी गली में आप अपना फोर व्हीलर लेके जा सकते हैं? नहीं लेके जा सकते हैं। अगर आप उसको लेके जाएंगे तो आपका फोर व्हीलर नहीं बचेगा, वो आपका वापस से टू व्हीलर बन जाएगा। तो वहाँ पे हम गलती नहीं करेंगे। अगर हम गलती करते हैं या उसको लेके अंदर गली में घुसते हैं तो फिर हमें नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो वहाँ पे क्या करेंगे, आइदर हम पैदल जाएंगे या नहीं तो अगर टू व्हीलर है मेरे पास तो वहाँ पे हम टू व्हीलर का इस्तेमाल करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। तो हमने डिफरेंट मार्केट सिचुएशन के अकॉर्डिंग डिफरेंट मार्केट स्ट्रेटजी इस्तेमाल करेंगे और आपको यही चीज़ सीखना है। स्ट्रेटजी के ऊपर आपने बहुत सारा वीडियो ऑलरेडी देख रखा होगा, लेकिन ये नहीं बताया होगा बहुत जगह कि इसका इस्तेमाल कब करना है, कब सही टाइम है इसका इस्तेमाल करने के लिए, कब आपको इसका इस्तेमाल करना है कि आपको प्रॉफिट बना के देगा। अगर इसका इस्तेमाल आप सही टाइम पे नहीं करेंगे, सारा कुछ सही करने के बावजूद भी ये स्ट्रेटजी आपको प्रॉफिट बना के नहीं देगा। तो वही चीज़ यहाँ पे आपको सीखना जरूरी है। तो चलिए वही चीज़ यहाँ पे हम सीखते हैं। तो आज जो हम hedging strategy के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो आपका बेसिक hedging strategy है। धीरे धीरे हम एडवांस लेवल पे आएंगे, डायरेक्ट एक ही बार एडवांस लेवल पे आएंगे, हो सकता है आपको समझने में थोड़ा सा दिक्कत हो। तो हम धीरे धीरे आ रहे हैं और आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो है आपका LONG STRADDLE ये आपका एक टाइप का HEDGING STRATEGY है, ये आपका एक बेसिक HEDGING STRATEGY है जिसके ऊपर आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे हम आज LONG STRADDLE HEDGING STRATEGY के ऊपर बात करेंगे, लेकिन स्ट्रेटजी के ऊपर बात करने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, इसके इंप्लीमेंटेशन को समझना। बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल तो करते हैं, लेकिन ये HEDGING STRATEGY होने के बावजूद भी वो क्या करते हैं, वो नुकसान में चले जाते हैं। क्यों नुकसान में जाते हैं? क्योंकि उनको ये पता नहीं रहता है कि इसका इस्तेमाल कब करना है। वो गलत जगह पे इसका इस्तेमाल कर देते हैं, गलत मार्केट कंडीशन में इसका इस्तेमाल कर देते हैं और एज ए रिजल्ट क्या रहते हैं, वो नुकसान में रहते हैं। तो आपको स्ट्रेटजी सीखने से ज़्यादा ये फोकस करना है कि उसका इंप्लीमेंटेशन कहाँ पे हो। तो चलिए इसको देखते हैं। सबसे पहले हम इस स्ट्रेटजी को समझ लेते हैं थोड़ा सा, उसके बाद हम इसके इंप्लीमेंटेशन को समझेंगे। स्ट्रेटजी समझने में ज़्यादा कोई दिक्कत, ज़्यादा कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि एक ही आपका बेसिक सा स्ट्रेटजी है। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें आपको यहाँ पे कॉल ऑप्शंस दिख रहा होगा और यहाँ पे आपको पुट ऑप्शंस दिख रहा होगा। जिनका व्यू मार्केट में नेगेटिव साइड की तरफ रहता है वो क्या करते हैं, वो यहाँ पे पुट ऑप्शन बाई करते हैं। यानी जो लोग पुट ऑप्शंस बाई कर रहे हैं वो सोच रहे हैं कि मार्केट आपका करंट मार्केट प्राइस से नीचे जाएगा। और जो लोग यहाँ पे कॉल ऑप्शंस बाई कर रहे हैं उनका क्या भी होता है, उनका ये भी होता है कि मार्केट जो भी अभी करंट प्राइस है वहां से ऊपर जाएगा। तो ये जो LONG STRADDLE है ये आपका HEDGING STRATEGY है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम आपका कॉल भी बाई करते हैं और एट the same time क्या करते हैं, यहाँ पे हम पुट ऑप्शंस भी बाई कर लेते हैं। यानी यहाँ पे हम कॉल और पुट दोनों बाई कर लेते हैं। और कौन सा बाई कर सकते हैं, आपके पास बहुत सारा स्ट्राइक प्राइस है, इन द मनी भी है, आउट ऑफ द मनी भी है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम एट द मनी बाई करना प्रेफर करते हैं, यानी at the money strike price का कॉल और पुट ऑप्शंस बाई करना प्रेफर करते हैं। क्यों प्रेफर करते हैं उसका आंसर आपको मैं बाद में दूंगा। पहले आपको ये समझना है कि यहाँ पे हम अभी अगर हम बाई करेंगे और LONG STRADDLE HEDGING STRATEGY बनाएंगे तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 16,200 का कॉल ऑप्शंस भी बाई करेंगे, यानी जिसका प्रीमियम आपका लगभग सौ रुपये करीब है। और यहाँ पे आपका पुट ऑप्शंस भी बाई करेंगे जिसका प्रीमियम आपको एटी रुपीज़ करीब दिखेगा। यानी यहाँ पे हम इसका कॉल और पुट ऑप्शंस दोनों बाई कर लेंगे। और यही क्या होता है, हमारा LONG STRADDLE HEDGING STRATEGY होता है। लेकिन इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कब करना वो आपको सीखना जरूरी है। आपने तो स्ट्रेटजी देख लिया, काफी सिंपल सा है, कॉल ऑप्शंस और पुट ऑप्शन दोनों बाई करते हैं, एट द मनी का प्रेफर करते हैं। आप चाहो तो इन द मनी या आउट ऑफ द मनी का भी बाई कर सकते हो, अपने हिसाब से थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशंस भी कर सकते हो। इस स्ट्रेटजी में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट है इसका इंप्लीमेंटेशन। अगर इसका सही इंप्लीमेंटेशन नहीं कर पाओगे, इसको यूज कब करना वो पता नहीं है, तो आप यहाँ पे गलती कर बैठे होगे, अल्टीमेटली नुकसान उठाना पड़ेगा। इसका इस्तेमाल कब करना, जब मार्केट आपका वॉलेटाइल हो, ना सिर्फ वॉलेटाइल बल्कि आपका बोल सकते हैं कि मार्केट आपका हाईली वॉलेटाइल होना चाहिए, तब जाके इस स्ट्रेटजी का हम इस्तेमाल करेंगे और तब जाके ये स्ट्रेटजी हमें प्रॉफिट बना के देगा। हाईली वॉलेटाइल का क्या मतलब है? हाईली वॉलेटाइल का मतलब है कि मार्केट आपका सिंगल डे 100 से 200 पॉइंट का मूव दिखाना चाहिए।
100 पॉइंट से ज़्यादा का मूव दिखाएगा तभी हमें ये स्ट्रेटजी इंट्राडे में भी प्रॉफिट बना के दे सकता है। इससे कम अगर डेली मूव दिखाता है तो फिर यहाँ से हमें एक्सपायरी के बेसिस पे भी प्रॉफिट नहीं मिलेगा और इंट्राडे लेवल पे भी हमें प्रॉफिट यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे हमें क्या चाहिए, मार्केट वॉलेटाइल होना चाहिए। नहीं, वॉलेटाइल होने का मतलब क्या है कि मार्केट आपका 100 से 200 पॉइंट का मूव दिखाना चाहिए। अब ये मूव किसी भी तरफ हो सकता है, चाहे नीचे साइड की तरफ हो या ऊपर साइड की तरफ हो, हमें डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हम hedging strategy के ऊपर जा रहे हैं। कहीं भी मूव हो, नीचे जाए ऊपर जाए, लेकिन इतना पॉइंट का मूव दिखाना चाहिए, तभी जाके ये स्ट्रेटजी हमें क्या देगा, प्रॉफिट देगा। तो इसलिए यहाँ पे पहला कंडीशन क्या है कि मार्केट आपका वॉलेटाइल होना चाहिए, तब जाके प्रॉफिट देगा। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या समझ रहे होंगे कि यहाँ पे हम अगर सोलह दो सौ का कॉल ऑप्शंस और पुट ऑप्शंस दोनों बाई करते हैं तो जितना पॉइंट ये ऊपर जाएगा उतना ही पॉइंट ये नीचे जाएगा। हाँ बिल्कुल नीचे जाएगा, लेकिन एक पार्टिकुलर लेवल तक अगर मार्केट आपका 30 से 50 पॉइंट का मूव दिखाता है तो जितना पॉइंट ये ऊपर जाएगा उतना ही ये नीचे जाएगा, आपको कुछ प्रॉफिट नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मार्केट आपका 100 पॉइंट का मूव दिखाता है या फिर 200 पॉइंट का मूव दिखाता है तो जिस भी तरफ मूव दिखाएगा उस तरफ ज़्यादा प्रीमियम इंक्रीज होगा और जिसके अपोजिट मूव दिखाएगा उस तरफ प्रीमियम डिक्रीज कम होगा। तो अल्टीमेटली आपका अगर 100 से 200 पॉइंट का मूव दिखाया जिस भी लेवल पे आपने बाई किया वहां से, तो आपको अल्टीमेटली प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। कैसे प्रॉफिट मिलेगा वो मैं आपको आगे कुछ देर में एक्सप्लेन करता हूं। सबसे पहले हम इसके पे ऑफ चार्ट को भी एक बार देखना चाहेंगे। तो यहाँ पे हम पे ऑफ चार्ट पे आएंगे, उससे पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल बताना चाहूँगा। यहाँ पे मार्केट आपका कुछ देर पहले 16,000 के लेवल पे था, यानी अभी का मार्केट सिचुएशन आप उठा सकते हैं। अभी आपका परफेक्टली फिट मार्केट है जिसमें आप यहाँ पे लॉन्ग स्ट्रेडल वाला hedging strategy इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपका परफेक्ट है जहां पे आप जो लॉन्ग स्ट्रेडल आपका hedging strategy है इसका आप परफेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट अभी आपका काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल है और आपका एक दिन तो छोड़िए, आपको कुछ मिनटों में 30 से 40 मिनट में मार्केट आपका 100 से 200 पॉइंट का मूव दिखा देता। कुछ दिन पहले मार्केट आपका कहां पे ट्रेड कर रहा था, 16,000 के लेवल पे ट्रेड कर रहा था, और अभी देखिए अभी आपका ये ट्रेड कर रहा लगभग आपका 16,200 के लेवल पे, यानी आपका लगभग एक घंटे में मार्केट ने 200 पॉइंट का मूव दिखा दिया। और यही परफेक्ट मार्केट होता है जब आप यहाँ पे लॉन्ग स्ट्रेडल स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करेंगे, चाहे ये आपका डाउन साइड की तरफ हो या फिर इसी तरह का वॉलेटिलिटी अगर हमें अप साइड की तरफ भी देखने को मिलेगा, फिर भी हम इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा वॉलेटिलिटी अभी है सेम टाइप का वॉलेटिलिटी हमें चाहे नीचे मिले या फिर ऊपर साइड की तरफ मिले, तो ये स्ट्रेटजी यहाँ पे परफेक्ट बैठता है। बाकी अगर मार्केट आपका रेंज बाउंड चलाता है या फिर ऊपर जाता है, वो भी धीरे धीरे ऊपर जाता है, तो उस टाइम पे इस्तेमाल नहीं करना। तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल पे बात कर रहे थे, तो जब मार्केट आपका 16,000 के लेवल पे था तो उस टाइम पे अगर यहाँ पे हम कॉल और पुट दोनों का प्रीमियम मिला के कितना था, दोनों का प्रीमियम मिला के आपका था लगभग 220 के आसपास। कॉल और पुट दोनों का प्रीमियम अगर हम ऐड कर दे तो, और अभी आप देखें तो यहाँ पे प्रीमियम कितना है, लगभग आपका है 250 के आसपास। यानी अगर 16,000 के लेवल पे ये LONG STRADDLE strategy हम इस्तेमाल करते हैं और वहाँ पे हम इसका कॉल ऑप्शंस और पुट ऑप्शंस दोनों बाई करते हैं, तो अभी जब मार्केट आपका लगभग 200 पॉइंट का मूव दिखा दिया तो मुझे यहाँ पे कितना PROFIT मिलता? एटलीस्ट मुझे यहाँ पे कितना 30 पॉइंट का PROFIT मिलता और इन्वेस्टमेंट कितना होगा, 220 के करीब था इसका प्रीमियम, तो 220 गुने आप 50 कर दीजिए, तो यहाँ पे आपको कितना हो गया, लगभग आपको 11,000 11,000 करीब आपको क्या लग रहा है, यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट लग रहा है और आपको PROFIT कितना मिल रहा है, थर्टी इंटू फिफ्टी कर दे तो यहाँ पे आपको PROFIT मिल रहा है लगभग आपको 1500 करीब, यानी आपको 10% से ज़्यादा का रिटर्न मिल रहा है, वो भी इंट्राडे लेवल के बेसिस पे। वो क्यों मिल रहा है? क्योंकि मार्केट आपका वोलेटाइल है। मैंने पहले ही बोला था इस स्ट्रेटजी के लिए एक ही कंडीशन है कि मार्केट क्या होना चाहिए, मार्केट आपका वोलेटाइल होना चाहिए, मार्केट में हमें काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलना चाहिए, तब जाके ये स्ट्रेटजी हमें PROFIT बना के दे सकता है। आप चार्ट पे भी जाकर देख सकते हो, जब मार्केट आपका 16,000 करीब था तो आप कॉल और पुट दोनों का प्रीमियम ऐड कर लेना, 220 के करीब होगा, और अभी देख सकते हो इसका 250 से भी ऊपर चला गया। यानी मार्केट आपका जितना वोलेटाइल होगा, यहाँ से जितना अपसाइड मूव दिखाएगा, या नहीं तो ये 16,000 के अगर नीचे भी जाता, ठीक है, सोलह नौ सौ, सोलह आठ सौ पे भी जाता, तो यहाँ पे इसका प्रीमियम आपको सेम देखने को मिलता, जो 220 इधर था वो 220 इधर आ जाता, जो प्रीमियम था वो दोनों आपको अपोजिट देखने को मिलता। तो यहाँ पे हमें क्या चाहिए, यहाँ पे सिर्फ हमें वॉलेटिलिटी चाहिए। वॉलेटिलिटी किसी भी डायरेक्शन में हमें फर्क नहीं पड़ता, हम हेज पे जा रहे हैं इसलिए हमें डायरेक्शन से कोई मतलब ही नहीं है। हमें सिर्फ क्या चाहिए, हमें सिर्फ चाहिए मार्केट में 100 से 200 पॉइंट का मूवमेंट। वो मूवमेंट कहीं भी हो उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर इस तरह का मार्केट है तो यहाँ पे आप LONG STRADDLE strategy का इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरवाइज अगर मार्केट आपका रेंज बाउंड है या फिर जहाँ पे ज़्यादा मूवमेंट नहीं हो रहा तो इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल नहीं करना। चलिए अब हम इसके पे ऑफ चार्ट को देखते हैं और इसको हम कुछ और डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे अब हम लॉन्ग स्ट्रेटजी स्ट्रेडल का हम क्या देखते हैं, पे ऑफ चार्ट देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने क्या किया, 26 मई वाला यानी आपका MONTHLY EXPIRY का यहाँ पे हमने लिया, 16,200 के कॉल ऑप्शंस को भी बाई किया और क्या किया, 16,200 के पुट ऑप्शंस को भी बाई किया। प्रीमियम देख सकते हैं दोनों का लगभग 270 के करीब प्रीमियम है। अगर यहाँ पे एक्सपायरी लेवल के बेसिस पे बात करें तो यहाँ पे दो चीज़ हो सकता है, इंट्राडे लेवल के बेसिस पे भी हो सकता है। अगर इंट्राडे में ये आपका 100 से 200 पॉइंट का मूवमेंट दिखा रहा है तो ये आपको इंट्राडे में भी PROFIT बना के दे सकता है, नहीं तो यहाँ पे आप एक्सपायरी डे लेवल के बेसिस पे भी खेल सकते हैं। एक्सपायरी डे लेवल के बेसिस पे आप कैसे इसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं वो भी आपको मैं समझा देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका एक ब्रेक इवन पॉइंट दे दिया और ये जो ऑप्शन आपका फ्री में अवेलेबल रहता है उस पर जाके आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या दे रहा है, यहाँ पे आपको PROFIT कब मिलेगा, आप यहाँ पे इसका पे ऑफ चार्ट देखिए, प्रॉफिट मिलेगा। मार्केट अभी आपका है यहाँ पे लगभग आपका 16,200 करीब है। तो यहाँ पे आपको पे ऑफ चार्ट दिख रहा होगा। यहाँ पे प्रॉफिट कब मिलेगा? प्रॉफिट हमें मिलेगा अगर मार्केट इसके ऊपर निकलता है, यानी 16,750 के लेवल के ऊपर मार्केट निकलता तब जाके प्रॉफिट होगा, या फिर मार्केट आपका कहाँ जाता है, इसके नीचे जाता है, यानी 15,650 के नीचे अगर मार्केट जाता है तब हमें प्रॉफिट होगा। अगर इस बीच में मार्केट रहता है तो यहाँ पे क्या होगा, मेरा रिस्क जोन है, यहाँ पे मुझे नुकसान होगा। अगर यहाँ पे आप एक्सपायरी डे बेसिस पे जा रहे हैं तो अगर आपको लगता है कि मार्केट यहाँ से आपका लगभग कितना पॉइंट हो गया, 550 पॉइंट, अगर मार्केट यहाँ से आपका 550 पॉइंट से ज़्यादा का अपसाइड मूव दिखाने वाला है, ठीक है, तब आप इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कर सकते हो एक्सपायरी डे लेवल के बेसिस पे। या फिर अगर आपको लगता है कि मार्केट आपका नीचे साइड में 550 पॉइंट का मूव दिखा सकता है, यानी अगर आपको लगता है कि मार्केट आपका एक्सपायरी तक 550 पॉइंट आइदर ऊपर या नीचे कहीं भी जाए तो हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। तो अगर आपको लगता है कि एक्सपायरी तक मार्केट आपका 550 पॉइंट से ज़्यादा का मूव दिखाएगा तब यहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। तो अगर आप इस तरह का वोलेटाइल मार्केट में उम्मीद कर रहे हैं कि मार्केट आपका 26 मई तक आइदर आपको 16,750 से ऊपर निकलता है तभी आपको प्रॉफिट होगा, या नहीं तो 15,650 से नीचे जाता है तभी आपको प्रॉफिट होगा। अगर इसके बीच में एक्सपायरी दे दिया या फिर इसके बीच में रुक गया तो आपको क्या होगा, आपको यहाँ पे नुकसान हो सकता है। ये हम एक्सपायरी डे लेवल के बेसिस बात करें, अगर आपने सेम डे बाई किया और इंट्राडे लेवल पे बेसिस पे भी अगर यहाँ पे 200 से 250 पॉइंट का मूवमेंट दे दिया या फिर 150 पॉइंट का मूवमेंट दे दिया तो भी आपको ये प्रॉफिट बना के दे सकता है। लेकिन अगर हम सिर्फ एक्सपायरी डे के लेवल के बेसिस पे बात करें तो यहाँ पे आपको 550 पॉइंट ऊपर या नीचे कहीं भी मूव देना चाहिए, इससे ज़्यादा का मूव देगा तब आपको प्रॉफिट होगा, अदरवाइज आपको नुकसान होगा। तो अगर आपको लगता है कि मार्केट इतना पॉइंट का मूव दे सकता है तब आप ये जो स्ट्रेटजी है इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, तब आप यहाँ पे कॉल ऑप्शंस और पुट ऑप्शंस दोनों बाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसा नहीं लगता है कि मार्केट इसके बीच में एक्सपायर देने वाला, अगर आपको लगता है कि मार्केट इसके बीच में एक्सपायरी का चांसेस है या इससे ऊपर या इससे नीचे नहीं जाने वाला है, तो फिर क्या करेंगे, तो फिर इस स्ट्रेटजी का यहाँ पे हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कब करना है और कब नहीं करना है इसके बारे में आपको आइडिया मिल गया होगा। तो अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कब करना है, तो मैंने आपको एक लाइन में सिंपल सा आंसर दिया था कि जब मार्केट आपका वोलेटाइल हो। अब आप लोग बहुत सारे सोच रहे होंगे कि मार्केट वोलेटाइल कब होगा, इसका भी आंसर है हमारे पास। मार्केट वोलेटाइल कब होता है? जब मार्केट में कोई न्यूज़ आता है। अगर कोई पार्टिकुलर न्यूज़ आया जिसने मार्केट को इंपैक्ट किया, जैसे रसिया यूक्रेन के बीच में जब वॉर शुरू हुआ था उस टाइम पे भी मार्केट याद कीजिए बहुत ज़्यादा वोलेटाइल था, तो उस टाइम पे भी क्या करेंगे, उस टाइम पे भी हम ये स्ट्रेटजी इस्तेमाल कर सकते हैं लॉन्ग स्ट्रेडल, जिसमें आपका कैपिटल बहुत कम लगता है। यहाँ पे अगर हम कैपिटल की बात करें तो कैपिटल यहाँ पे आपको 15,000 से मैक्सिमम आप 25,000 रख सकते हैं। इसके बीच में कैपिटल लगता है और यहाँ पे आपको 10% से 20% का रिटर्न आपको ईजिली मिल जाता है। यानी कम कैपिटल में अगर आप hedging करना चाहते हैं तो ये आप काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या चाहिए, मार्केट अगर आपका न्यूज़ बेस्ड रिएक्शन दे रहा है, जैसे रशिया यूक्रेन के बीच में था, फेड का जो इंटरेस्ट रेट हाइक था, आरबीआई एकाएक आता इंटरेस्ट रेट हाइक कर, हाइक कर देता है, उसके कारण से मार्केट ने रिएक्ट किया। तो इस तरह का अगर आपका न्यूज़ बेस्ड मार्केट है तो इस न्यूज़ बेस्ड मार्केट के लिए ये परफेक्ट सुटेबल स्ट्रेटजी है। दूसरा, अगर आप यहाँ पे स्टॉक्स में करना चाहते हैं तो स्टॉक्स में आपको बार बार मौका मिलता है, कब, जब आपका रिजल्ट सीजन आता है तो, यानी तो कोई स्टॉक्स में भी पार्टिकुलर कोई न्यूज़ आया, न्यूज़ कुछ भी पॉजिटिव हो नेगेटिव उससे हमें मतलब नहीं है, हमें न्यूज़ आना चाहिए, उसके बेसिस पे ये हम काम करेंगे। यहाँ पे मार्केट का मूवमेंट हमें चाहिए, मूवमेंट ऊपर हो नीचे हो उससे हमें मतलब नहीं है, हमें मार्केट में मूवमेंट चाहिए इस स्ट्रेटजी के लिए। तो न्यूज़ आए पॉजिटिव नेगेटिव उससे हमें मतलब नहीं है, हम देखा कि न्यूज़ आया उसके बेसिस मार्केट रिएक्ट करेगा, हम वो स्ट्रेटजी पे जाएंगे। स्टॉक्स में भी आपका जो क्वार्टरली रिपोर्ट होता है, रिपोर्ट आते पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी आता है, मार्केट उसके अकॉर्डिंग रिएक्ट करता है। तो यहाँ पे हमें क्या चाहिए, यहाँ पे हमें मार्केट का रिएक्शन चाहिए, स्टॉक्स का रिएक्शन चाहिए। अगर स्टॉक्स वॉलेटाइल बनता है तो क्या देगा वो, हमें प्रॉफिट बना के देगा। तो हमें क्या चाहिए, हमें वॉलेटिलिटी चाहिए होता है। वो वॉलेटिलिटी न्यूज़ से आएगा, क्वार्टरली रिपोर्ट से आएगा, या फिर और भी किसी कारण से आ सकता है। तो वही चीज़ यहाँ पे हमें चाहिए, वो चीज़ जहाँ पे मिलेगा ये स्ट्रेटजी का इस्तेमाल हम वहाँ पे करेंगे। ये चीज़ अगर हमें नहीं मिलेगा इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। तो आपको समझ में आ गया ये स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कब करना और कब नहीं करना, ये आपका बहुत जरूरी पॉइंट था, स्ट्रेटजी से ज़्यादा जरूरी पॉइंट था कि इसका इस्तेमाल कब करना है। सो उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये hedging वाला स्ट्रेटजी पसंद आया होगा और हम आगे और भी स्ट्रेटजी के ऊपर बात करेंगे। जैसे आपने देखा कि मार्केट इस रेंज के बाहर मुझे प्रॉफिट देगा, लेकिन अगर आपको लगता है कि मार्केट इस पार्टिकुलर रेंज के बीच में ही रहने वाला है तो उसके लिए भी हमारा एक hedging strategy है जहां पे आपको इस पार्टिकुलर रेंज में ही प्रॉफिट मिलेगा, इस रेंज के बाहर निकलता है तो फिर आपको नुकसान होगा। तो हर एक सिचुएशन के लिए स्ट्रेटजी है, धीरे धीरे हम उस सब के ऊपर भी बात करेंगे। तो आप हमारे चैनल पे बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि जब हम स्ट्रेटजी के ऊपर बात करते हैं आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो वो स्ट्रेटजी आप तक नहीं पहुंचेगा। सो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।